उत्तरकाशी सिलक्यारा टनल में फंसे 41 लोगों को बचाने की जंग लगातार चल रही है। अभी तक कोई सफलता हाथ नहीं लगी है। 10 दिन बीत चुके हैं, 11वां दिन आज है और 11वें दिन की सुबह की तस्वीर आपको दिखा देते हैं। ये टनल की सीधी तस्वीर आप देख रहे हैं। टनल के भीतर लगातार काम चल रहा है, दिन रात लगातार काम चल रहा है। अभी की स्थिति ये बताई जा रही है कि करीबन छह पाइप अंदर पुश किए जा चुके हैं। नौ सौ एम एम के पाइप जो पहले भेजे जा रहे थे, अब उसके भीतर 800 एम एम का पाइप डाला गया है ताकि इस पाइप की मजबूती बनी रहे और आगे भी पाइप का हिस्सा अगर थोड़ा सा छोटा कर दिया जाए तो जो चट्टान है जो बीच में आ रही है उसको भी ये भेद पाए और उसके आगे तक हम ड्रिल कर सकें। तो अभी मौजूदा स्थिति आप देखिए कि लगातार काम चल रहा है, अंदर वेल्डिंग का काम चल रहा है। वेल्डिंग का काम इसलिए किया जाता है ताकि छः मीटर का जो पाइप है उसके पीछे जब वो अंदर पूरा चला जाता है तो दूसरा पाइप वेल्ड करना होता है, उसको जोड़ना होता है और फिर उसको आगे पुश किया जाता है। तो अभी की स्थिति के हिसाब से ये माना जा रहा है कि 30-35 मीटर तक हम लोग पहुंच गए हैं और तकरीबन तकरीबन इतना ही हमें और आगे जाना है। लेकिन इस वक्त जिस जगह पर हम हैं वो सबसे ज़्यादा मुश्किल भरा रास्ता है, क्योंकि वहाँ पर वो बीचों बीच का मलबा का बीचों बीच का हिस्सा है जहाँ पर सबसे ज़्यादा दबाव होता है और वहाँ पर ड्रिलिंग करना आसान नहीं, वहाँ पर पाइप को पुश करना आसान नहीं। उसी मुश्किल रास्ते से आगे बढ़ने की कवायद इस वक्त चल रही है। और कल भी जो अधिकारी हैं रेस्क्यू ऑपरेशन से जुड़े, उन्होंने जानकारी दी थी कि यही सबसे मुश्किल पॉइंट है उनके लिए। अगर यहाँ उन्होंने पाइप पुश कर दिया तो फिर आगे की स्थिति और बेहतर हो सकेगी, यानी ड्रिलिंग की जो मशीन है वो बेहतर काम कर सकेगी। तो ग्यारहवें दिन भी लगातार ये कोशिश की जा रही है कि इन सभी लोगों को सुरक्षित बाहर निकाला जा सके। जो पैरेलल एक टनल बनाई जा रही है पाइप के जरिए, उसके जरिए लोगों को बाहर निकाला जा सके और लगातार काम चल रहा है। और अच्छी बात यह है कि अब तक जब से ये दोबारा ड्रिलिंग का काम शुरू हुआ है कल से, अभी तक की स्थिति यह है कि ड्रिलिंग का काम रुका नहीं है। अगर इसी स्पीड से चलता रहा तो माना यह जा रहा है कि अगले 24-35 घंटे के आसपास एक अच्छी खबर इस टनल से मिल सकती है। कैमरामैन जितेंद्र सिंह के साथ दीपक सिंह रावत, ABP news, उत्तरकाशी।